हेलो दोस्तों, welcome to efficient learning world. तो आज का जो हमारा सी प्लस प्लस प्रोग्राम की प्लेलिस्ट में हम एक और प्रोग्राम कवर करने जा रहे हैं जो कि है program to print prime numbers from one to N, यानी कि हमें एक स्पेसिफिक रेंज के अंदर Prime Numbers को प्रिंट करना होगा। इससे पहले जो मैंने सी प्लस प्लस प्रोग्राम की प्लेलिस्ट में प्रोग्राम अपलोड किया था वो था कि हमने चेक करना है कि एक इनपुट नंबर हम यूज़र से करते हैं और हम देखते हैं कि वो प्राइम नंबर है या नहीं। इससे पहले भी मैं सी प्लस प्लस प्रोग्राम में मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स और सी प्लस प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट्स में like number guessing game, login system ये तमाम अपलोड कर चुका हूँ। तो अगर आपने वो वॉच नहीं किया तो प्लीज़ आप उनको वॉच कीजिए। तो जो आज का हमारा टास्क है, जो हमारा आज का प्रोग्राम है, वो है C plus plus program to print prime numbers from one to N. ठीक है, हमें एक स्पेसिफिक रेंज दी जाएगी। फॉर एग्जांपल हमने वन से हंड्रेड तक Prime Numbers को प्रिंट करना है, तो हम कैसे करेंगे हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि Prime Numbers होता क्या है। Prime Numbers ऐसे नंबर जो कि इटसेल्फ और वन पर डिवाइड हो सकें। फॉर एग्जाम्पल टू थ्री फाइव सेवन ये तमाम Prime Numbers हैं। और जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था, prime numbers are very useful in cryptography. Cryptography आप ऐसे समझ लें कि फॉर एग्जांपल एक जगह से दूसरी जगह information in a secure method भेजने के लिए कुछ एल्गोरिथम्स डिज़ाइन किए गए हैं लाइक आर एस ए, जो हम फर्दर वीडियोस में कवर डिस्कवर, हम कवर करेंगे। ठीक है, तो अभी के लिए आप सिर्फ इतना याद रखिए कि Prime Numbers ऐसे नंबर हैं जो कि वन और इटसेल्फ पर डिवाइड हो सकते हैं। ठीक है, और ये क्रिप्टोग्राफी में बहुत यूजफुल है। ऐसे नंबर्स जो कि Prime Numbers नहीं होते उनको कंपोजिट नंबर कहते हैं। A natural number greater than one that is not prime number is called composite number. For your general information मैंने आपको कंपोजिट नंबर का भी बता दिया। ठीक है, कंपोजिट नंबर फोर से स्टार्ट होते हैं, फोर सिक्स एट नाइन और आगे सो ऑन। तो अब हम देखते हैं, फॉर एग्जांपल हमें कहा जाए कि टेन एक प्राइम नंबर है या नहीं, तो हम क्या करते हैं उसको सिंपली टू से डिवाइड करते हैं और लूप स्टार्ट करते हैं टू से लेकर उस नंबर की हाफ तक, और हम देखते हैं अगर तो हमें कोई ऐसा नंबर मिल जाता है कि उस नंबर को टेन को फॉर एग्जांपल एग्जैक्टली डिवाइड कर रहा हो तो वो प्राइम नंबर नहीं है, वो कंपोजिट नंबर है। फॉर एग्जाम्पल अब मुझे टेन को देखना है, मैं टेन को टू पे डिवाइड करूंगा, फाइव मिल गया। मैं स्टार्ट करूंगा टू से, टू से स्टार्ट इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि टू से पहले कोई प्राइम नंबर नहीं होता, ना वन ना जीरो। तो मैंने स्टार्ट टू से किया क्योंकि टू एक प्राइम नंबर है। टू से लेकर फाइव तक मैं देखूंगा कि क्या कौन कौन से मुझे नंबर्स ऐसे मिल रहे हैं जो कि उस नंबर को एग्जैक्टली डिवाइड कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल टेन को टू पे डिवाइड करें तो हमारे पास रिमाइंडर जीरो आता है, तो इसका मतलब है कि ये प्राइम नंबर नहीं है, ये कंपोजिट नंबर है क्योंकि ये एग्जैक्टली डिविजिबल बाय टू हो गया। ठीक है, तो मैं यहीं पर लूप को ब्रेक कर दूंगा और मैं इसको प्रिंट नहीं करूँगा। अगर आप आगे करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन उसका फ़ायदा नहीं, क्योंकि वो जब मुझे पहले ही पता चल गया कि ये कंपोजिट नंबर है तो मैं इसको प्रिंट नहीं करूँगा, क्योंकि हमारा टास्क है Prime Numbers को हमने प्रिंट करना है। ठीक है, तो कंपोजिट नंबर को नहीं प्रिंट करना, तो मैंने इस वजह से यहीं पर इस लूप को ब्रेक कर दूंगा। तो ये कंपोजिट नंबर होगा तो मैं इसको प्रिंट नहीं करूँगा। अब हम अपने डेव सी प्लस प्लस पे चलते हैं, जहाँ पर हम अपने इस प्रोग्राम की इंप्लीमेंटेशन को देखेंगे। अब हमें सबसे पहले क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले मुझे रिक्वायर्ड होगा एक स्टार्ट, ठीक है, जो कि मैं पूछूंगा यूज़र से कि वो स्टार्ट कहाँ से करना चाहता है और एंड। ठीक है, अब मैं इसकी भी यूज़र से इनपुट ही लूँगा। ठीक है, तो मैं सबसे पहले लिखता हूँ सी आउट एंटर स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, स्टार्ट लिख लेता हूँ, स्टार्टिंग नंबर, ठीक है, और यहाँ पर एक कोलन दे देता हूँ। ठीक है, अब मैं यहाँ से एंड लाइन करता हूँ और यहाँ पर मैंने यूज़र से इनपुट ले लूँगा। ठीक है, यहाँ पर लूँगा स्टार्ट और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ एंड लाइन, ठीक है, फॉर्मेटिंग ताकि मेरी ठीक रहे। अब मैं इसी ऐसा करता हूँ, इसको कॉपी करके इसी को पेस्ट करके सिंपली वेरिएबल्स का नाम चेंज कर देता हूँ। यानी अब मैं यहाँ पर लिख दूँगा स्टार्टिंग के लिए, ठीक है, और यहाँ पर भी लिख दूँगा एंडिंग के लिए, ठीक है। अब मुझे एंडिंग और स्टार्टिंग मिल गई है कि किस रेंज के अंदर मुझे प्राइम नंबर्स को प्रिंट करवाना है। तो साफ सी बात है मुझे एक लूप की ज़रूरत होगी, ठीक है। मैं इसके अंदर वेरिएबल फॉर एग्जांपल एन ले लेता हूँ और इसके अंदर स्टार्ट को इनिशियलाइज कर देता हूँ, ठीक है। और मैं इसको कहाँ तक लेकर जाना चाहता हूँ, जहाँ तक मैं मेरी एंडिंग लिमिट है, ठीक है, एंडिंग लिमिट, ठीक है। और यहाँ पर मैं एन, एन पे प्लस प्लस कर दूंगा, ठीक है। अब ये भी देख लीजिए कि अगर मैं वन फॉर एग्जांपल टू से हंड्रेड तक प्राइम नंबर्स प्रिंट करवाने हैं तो मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, फॉर एग्जांपल टू से अगर मैं चाहता हूँ कि मैंने टू से लेकर हंड्रेड तक प्रिंट नंबर्स प्रिंट करवाने हैं, ठीक है, और हंड्रेड भी इंक्लूडेड हो तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लेस देन इक्वल टू लिखाऊंगा। मगर अगर मैं चाहता हूँ कि हंड्रेड से छोटे जितने भी नंबर्स हैं वो उनमें प्राइम नंबर्स कोई है तो वो प्रिंट हो, तो मैं सिर्फ और सिर्फ लेस देन लिखाऊंगा, ठीक है। तो आपने इस बात का भी ख्याल रखना है। अब मुझे यहाँ पर एक वेरिएबल की ज़रूरत होगी, ठीक है, जिसकी डाटा टाइप होगी बूल, और उसके अंदर मैं नाम रख लेता हूँ फॉर एग्जाम्पल इस प्राइम रख लेता हूँ, ठीक है। यानी कि इसके अंदर क्या स्टोर होगा वो मैं भी आपको बताता हूँ, ठीक है, इस प्राइम, ठीक है। और यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल लिखवा लेता हूँ इसके अंदर। अच्छा ये देखिए यहाँ पर मुझे एक फंक्शन की ज़रूरत होगी जो कि चेक करेगा कि नंबर जो इनपुट में जा रहा है वो प्राइम है या नहीं है। तो मैं इस वजह से यहाँ पर एक फंक्शन कॉल कर लूँगा इस प्राइम नंबर का, और इसके अंदर मैं एन को भेज दूँगा, ठीक है। अच्छा ये फंक्शन क्या होगा ये मैं अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि इस फंक्शन का क्या हमारे इस प्रोग्राम के अंदर रोल है, ठीक है। सी आउट एन कर दे और यहाँ पर एक स्पेस, ठीक है। अब ये देखिए ये एक फंक्शन है, ठीक है। ये क्या चेक करेगा, इसके आर्गूमेंट में n जो जा रहा है ये देखेगा कि वो नंबर प्राइम है या नहीं। अगर तो वो प्राइम नंबर होगा तो ये वन रिटर्न करेगा। वन का मतलब होगा कि वो प्राइम नंबर है, तो वो इसको यहाँ पर जब आएगा इफ़ की कंडीशन में वो देखेगा कि ये one is equal to one, तो वो क्या करेगा, वो उस प्राइम नंबर को प्रिंट कर देगा, ठीक है। अगर ये फंक्शन चेक करेगा कि वो प्राइम नंबर नहीं है तो वो ज़ीरो रिटर्न करेगा, और वो इसका मतलब वो कंपोजिट नंबर है तो हमें उसको प्रिंट नहीं करना। तो ये वाली जो इफ़ की ये वाला इफ़ की जो बॉडी है वो एग्जीक्यूट नहीं होगी। अब मैं इसी ऐसा करता हूँ, इसी फंक्शन की आपको इम्प्लीमेंटेशन भी करके दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम इस बॉडी की इस फंक्शन की इम्प्लीमेंटेशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इसके अंदर आ रहा है आर्गूमेंट में एन, ठीक है, जिसकी डाटा टाइप है इंटीजर, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे एक और लूप लगानी होगी, उससे पहले मुझे एक वेरिएबल रिक्वायर्ड होगा इस प्राइम का। आ, उसके अंदर भी मैं स्टार्ट में ऐसा करता हूँ ट्रू ही रखवा लेता हूँ, ठीक है। इस prime is equal to true रखते हैं, और ऐसा करता हूँ मुझे लूप स्टार्ट करनी होगी int I is equal to two से। I is equal to two मैंने क्यों किया, क्योंकि टू से पहले कोई भी प्राइम नंबर्स नहीं है, ठीक है। Less than equal to N divided by two करते हैं, ठीक है, यानी कि मुझे उसका हाफ मिल जाएगा। आई प्लस प्लस किया और यहाँ पर मैं देखता हूँ कि इफ़ जो n है वो मॉडुलस आई जो आई है उसके जो मॉडुलस आता है, यानी कि जो रिमाइंडर आता है, अगर तो वो ज़ीरो आ जाता है तो इसका मतलब है कि वो एक कंपोजिट नंबर है। कंपोजिट नंबर यानी वो प्राइम नंबर नहीं है। तो ये क्या करे, उस प्राइम के अंदर रखवा दे फॉल्स, ठीक है। फॉल्स भी रखवा सकते हैं आप, ज़ीरो भी रखवा सकते हैं, ठीक है। और ये क्या, इसका मतलब ये लूप को ब्रेक करेगा, ठीक है। अब ये इस फंक्शन से, लूप से बाहर आएगा और ये कर देगा रिटर्न इज़ प्राइम, ठीक है, इज़ प्राइम रिटर्न करेगा, ठीक है। अब मैं इस प्रोग्राम को एक दफ़ा रन करके आपको बताता हूँ, ठीक है। अब मुझसे स्टार्टिंग और एंडिंग लिमिट पूछी जाएगी कि कहाँ से कहाँ तक मैं नंबर्स को प्रिंट करवाना चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि टू से लेकर मुझे हंड्रेड तक प्राइम नंबर्स प्रिंट कर दे, ठीक है। अब ये देखिए इसने मुझे two three five seven eleven thirteen and आगे सो ऑन नाइन्टी सेवन तक इसने मुझे हंड्रेड यानी कि प्राइम नंबर्स प्रिंट कर दिया। नाइन्टी एट एक प्राइम नंबर नहीं है, नाइन्टी नाइन एक प्राइम नंबर नहीं है, हंड्रेड एक प्राइम नंबर नहीं है, वन एक प्राइम नंबर नहीं है, तो इसने वो प्रिंट नहीं किया, ठीक है। अब ये मैं आपको एक और दफ़ा ओवर रिव्यू दे देता हूँ। सबसे पहले मैंने स्टार्ट पूछा, एंड पूछा और मैंने स्टार्ट से एंड तक एक लूप लगा दी। उसके बाद मैंने एक फंक्शन कॉल किया जो चेक करता है कि ये प्राइम नंबर है या नहीं है। अगर तो वो प्राइम नंबर होगा तो वो वन रिटर्न करेगा, और इसका मतलब है, और इसको इसकी कंडीशन के अंदर मैंने लगाया कि one equal equal to one, अगर ये प्राइम नंबर है इसका मतलब तो ये उस नंबर को प्रिंट कर देगा, अगर ये नहीं है तो मैं क्या करूँगा, उसको प्रिंट ही नहीं करूँगा, ठीक है। आप चाहें तो एल्स भी लगा सकते हैं, मगर उसका कोई यूज़ नहीं क्योंकि वो कंपोजिट नंबर के लिए प्रोग्राम नहीं है। अब इस फंक्शन के अंदर फॉर एग्जाम्पल आता है कि टू, या आप कह लें फॉर एग्जांपल टेन ही कर लें, जैसे कि हमने एग्जांपल में देखा था, ठीक है। तो ये क्या होगा, टेन इसके अंदर आ गया, ठीक है। अब ये सबसे पहले आई के अंदर टू है, ठीक है, आई के अंदर टू है, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ I is equal to two है, ठीक है, और I less than I less than equal to five, ठीक है, यानी कि टेन को टू पे डिवाइड करो तो फाइव आता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, वो N के अंदर क्या हमारे पास पड़ा हुआ है, टेन, ठीक है। अब ये टेन का मॉडुलस करेगा किसके साथ, टू के साथ। अब इसके पास आउटपुट में क्या आता है, ज़ीरो, तो इसका मतलब है ये प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि ये exactly divisible by another number है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इसकी ये वाली बॉडी जो है एग्जीक्यूट होगी, प्राइम के अंदर फॉल्स स्टोर होगा, लूप ब्रेक होगी, यहाँ से रिटर्न ज़ीरो हो जाएगा, रिटर्न ज़ीरो होगा, ये यहाँ पर आएगा, ये देखेगा रिटर्न यहाँ पर ज़ीरो है इस प्राइम के अंदर, यहाँ पर ये क्या चेक करेगा कि zero is not equal to one, ठीक है। तो ये वाली जो ये इसकी जो बॉडी है वो एग्जीक्यूट नहीं होगी और ये दोबारा से इस तरह सर्कल करता रहेगा। तो आज के इस प्रोग्राम में हमने देखा कि how to print prime numbers from range, ठीक है। अच्छा, आप वन से टू N तक नहीं करवा सकते क्योंकि वन जो है, जब हम इसको वन का, अगर हम फॉर एग्जांपल मैं वन से लेकर हंड्रेड तक प्रिंट करवाना चाहूँगा तो ये वन को भी इंक्लूड कर देता है। हाउ एवर कि वन एक प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है। वन से इस वजह से करवाता है क्योंकि इंट के अंदर वो राउंड ऑफ बाय डिफॉल्ट कर देता है। तो आपने ये भी बात का ख्याल रखना है कि आप स्टार्टिंग हमेशा टू से किया करें, ठीक है, क्योंकि टू एक प्राइम नंबर होता है, कंपोजिट नंबर नहीं होता। तो आज के इस प्रोग्राम में हमने देखा कि प्राइम नंबर हम कैसे प्रिंट कर सकते हैं वन से लेकर टू से लेकर N तक, ठीक है। So thanks for watching this video. अगर आपको इस वीडियो में किसी भी बात की समझ नहीं लगी तो प्लीज़ मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा।